नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूँ आपके साथ शिप्रा सैनी। विपक्षी गठबंधन INDIA में शामिल samajwadi party और कांग्रेस पार्टी भले ही हम साथ साथ है वाली तस्वीर दिखाने की भरपूर कोशिश कर रही हूं, लेकिन Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव से पहले अब INDIA alliance में फूट पड़ती नजर आ रही है। जिस तरीके से Madhya Pradesh से ये बड़ी खबर है कि दरअसल चुनाव से पहले ही samajwadi party और कांग्रेस पार्टी एक दूसरे के आमने सामने नजर आ रही है। जी हां, जिस तरीके से akhilesh yadav ये लगातार मीडिया में बयान दे रहे थे कि हम कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर ये Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अब बड़ी खबर ये है कि Madhya Pradesh चुनाव में samajwadi party ने कांग्रेस पार्टी के खिलाफ अपने कई प्रत्याशी मैदान में उतार दिए हैं। यानी एक तरफ कांग्रेस पार्टी और पूरा विपक्ष BJP से मुकाबला करने की बात कह रहा है, लेकिन Madhya Pradesh में खासतौर पर अगर बात की जाए तो वहां पर ये पूरा जो अलायंस है विपक्ष का, ये बिखरा हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी ने अपने प्रत्याशी उतारे हैं, samajwadi party ने अपने अलग प्रत्याशी उतारे हैं और वहीं आम आदमी पार्टी भी अब चुनावी मैदान में है। तो साफ तौर पर ये विपक्ष में फूट जो है वो Madhya Pradesh में ही दिखनी शुरू हो गई है। आपको मैं ये बता दूं कि दरअसल लोकसभा चुनाव के समीकरण को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस Madhya Pradesh में सपा को कुछ सीटें देंगी, इस तरह की खबरें लगातार चल रही थी। अखबारों में इस तरह की हेडलाइंस बन रही थी, क्योंकि akhilesh yadav का भी कुछ ऐसा ही बयान था जो कि samajwadi party के अध्यक्ष हैं। लेकिन अब स्थिति एकदम से उलट हो चुकी है, क्योंकि कांग्रेस ने जो Madhya Pradesh की 230 विधानसभा सीटें हैं उस पर 144 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है और करीब इसके 10 घंटे बाद samajwadi party ने भी 9 उम्मीदवारों की घोषणा की। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि इनमें से 5 सीटें ऐसी हैं जिन पर samajwadi party और कांग्रेस पार्टी ने अपने अपने उम्मीदवार उतारे हैं, यानी दोनों ही पार्टियों के उम्मीदवार आमने सामने हैं। एक तरफ ये लगातार कांग्रेस और samajwadi party के नेता कह रहे थे कि हम Madhya Pradesh में मिलकर चुनाव लड़ेंगे, मिलकर हम BJP को हराएंगे, लेकिन अब दोनों ही पार्टियों के उम्मीदवार जो हैं वो आमने सामने नजर आ रहे हैं। तो जाहिर तौर पर यह BJP के लिए बहुत बड़ा फायदा Madhya Pradesh में कहीं ना कहीं BJP को मिलने जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से लोकसभा चुनाव से पहले ये INDI alliance तैयार किया गया है प्रधानमंत्री Narendra Modi को हराने के लिए, BJP को हराने के लिए, लेकिन ये किस तरीके से टूट रहा है, किस तरीके से पार्टियों में तकरार बढ़ रही है, ये साफ तौर पर अब पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव है और उसमें ये तस्वीर स्पष्ट तौर पर नजर आ रही है। क्योंकि न सिर्फ Madhya Pradesh में, आपको ये भी बता दूँ कि राजस्थान से लेकर मिजोरम और छत्तीसगढ़ में आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। तो जाहिर तौर पर आम आदमी पार्टी अपना अलग दांव जो है वो चल रही है। तो कहीं ना कहीं विपक्ष में ही आपस में जो ये चुनावी जंग है ये देखने को मिल रही है।
बहुत अच्छी उम्मीद है। Madhya Pradesh के मतदाता को एहसास हो रहा है कि किस प्रकार के साथ उनसे खिलवाड़ किया गया है, कैसे Madhya Pradesh को चौपट प्रदेश बनाया गया है, ये आज सबको एहसास हो रहा है। BJP अपनी चिंता करे, हमारी चिंता छोड़े।
कुछ जगहों पर लोग नाराज हो रहे हैं। कुछ
देखिए, चार हजार लोगों ने दावेदारी करी थी, अब चार हजार को तो टिकट मिल नहीं सकता, मिलता तो एक ही है, तो इसमें से कुछ तो निराश होंगे, पर मुझे पूरा विश्वास है कि वो अंत में कांग्रेस का काम कर। पैंसठ पैंसठ प्रतिशत हमने पचास साल से कम लोगों को टिकट दिया है, साठ सोलह महिलाओं को दिया है, इससे और क्या अच्छा हो सकता है।
सर आज भी बड़ी संख्या में दावेदार पहुँच रहे हैं और BJP के कुछ नेता शामिल हो सकते हैं आज।
देखिए, हो सकते हैं, पीसीसी में उन्होंने कहा जो आना चाहते हैं आ जाए, बहुत सारे आना चाहते हैं।
निमंत्रण है आपका।
मेरा निमंत्रण नहीं है, मेरा है कि अगर क्षेत्रीय कांग्रेस हमारा लोकल संगठन स्वीकार करे तब हमें आपको बहुत ही बहुत अच्छी टक्कर रहेगी। मैं तो सोचता हूँ टक्कर कम होगी, लोगों का, Madhya Pradesh की जनता का फैसला Madhya Pradesh के भविष्य को लेके होगा।
और जाहिर तौर पर कांग्रेस के सूत्रों का ये कहना है कि दरअसल इन सीटों पर कांग्रेस के दो से तीन उम्मीदवारों के बीच जोर आजमाइश चल रही है। ये भी कांग्रेस की तरफ से जानकारी सामने आई है। अगली लिस्ट में इन उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए जाएँगे। पार्टी के एक वरिष्ठ नेता की ओर से ये जानकारी दी गई है कि INDI गठबंधन को लेकर भले बातचीत चल रही है, लेकिन विधानसभा चुनाव में कांग्रेस सपा को सीटें देने के मूड में नहीं है, यानी कांग्रेस पार्टी samajwadi party को सीटें नहीं देंगी और साफ तौर पर इसका असर उत्तर प्रदेश में भी आने वाले वक्त में देखने को मिलेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश में samajwadi party का प्रभाव है, वर्चस्व है और वहाँ पर उनकी ज्यादा सीटें हैं। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी को क्या samajwadi party वहाँ यूपी में लोकसभा में सीटें देगी, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल Madhya Pradesh के इस चुनावी जंग में samajwadi party और कांग्रेस पार्टी के बीच ये एक अलग जंग देखने को मिल रही है, जिसका फायदा सीधे तौर पर BJP को होता नजर आ रहा है, क्योंकि samajwadi party ने नौ प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है, जिनमें तीन यादव समेत पाँच ओबीसी, तीन दलित और एक ब्राह्मण प्रत्याशी है। हालाँकि ये सपा कांग्रेस गठबंधन के तहत उतारे गए आधिकारिक प्रत्याशी नहीं है, इसलिए वहाँ गठबंधन की संभावनाओं में दरार पैदा होती दिखाई दे रही है। और इसलिए हम आपको ये कह रहे हैं कि samajwadi party और कांग्रेस पार्टी में तकरार जो है वो लगातार बढ़ रही है। वहीं आम आदमी पार्टी भी चुनावी मैदान में है और वहीं बसपा ने भी अपने प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतार दिए हैं। तो कुल मिलाकर विपक्ष में ही जो कहीं ना कहीं एक कह सकते हैं कंपटीशन चल रहा है, वो अब विपक्ष को कितना भारी पड़ने वाला है ये आने वाले वक्त में देखना होगा। और खास तौर पर यह देखना होगा कि samajwadi party Congress पार्टी का कितना बड़ा नुकसान जो है वो Madhya Pradesh में करती है अपने उम्मीदवार उतारकर, क्योंकि जो कहीं ना कहीं उम्मीदवारों की लिस्ट सामने आई है उसमें पाँच सीटों पर दोनों पार्टियों ने यानी samajwadi party और कांग्रेस पार्टी ने उम्मीदवार उतारे हैं। तो दोनों एक दूसरे के खिलाफ वहाँ पर चुनावी मैदान में हैं और ये सीटें दलित, अल्पसंख्यक और यादव बहुल मानी जाती हैं। तो कंपटीशन अब विपक्ष में ही कहीं ना कहीं बढ़ रहा है और यही वजह है कि BJP लगातार जो है विपक्ष पर हमला बोल रही है। अब BJP के नेता जो है कैलाश विजयवर्गीय, उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर तंज कसा है, हमला बोला है और ये कहा है कि पार्टी ने फ्यूज्ड बल्बों के नाम की घोषणा की है, यानी जो उम्मीदवार उतारे हैं वो फ्यूज्ड बल्ब हैं, वो दरअसल नहीं जलेंगे, यानी वो नहीं जीतेंगे। ये साफ तौर पर BJP का कहना है। विजयवर्गीय ने यह कहा है कि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष kamalnath ने फ्यूज्ड बल्बों के नाम जारी किए हैं और मुझे लगता है कि उनमें से अधिकांश चुनाव हार जाएँगे, वो सभी फ्यूज्ड बल्ब हैं। पार्टी ने पिछड़े वर्गों और महिलाओं से जुड़े लोगों की अनदेखी की है, ये भी उनकी तरफ से कहा गया है। तो कुल मिलाकर Madhya Pradesh का ये विधानसभा चुनाव, ये चुनावी मुकाबला काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि जहाँ ये माना जा रहा था कि BJP और कांग्रेस पार्टी के बीच एक कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा, लेकिन अब ऐसा लगता है कि कांग्रेस पार्टी के वोट बैंक में samajwadi party सेंध मारकर कांग्रेस पार्टी का खेल बिगाड़ने की तैयारी Madhya Pradesh में कर ली है। और ये साफ तौर पर इशारा है कि किस तरीके से विपक्षी गठबंधन INDI alliance में पूरी तरीके से फूट पड़ती नजर आ रही है। मैं आपको ये भी बता दूँ कि चुनाव जो है वो 17 नवंबर को होने वाले हैं और जाहिर तौर पर यहाँ पर उम्मीदवारों की घोषणा हो चुकी है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।